नमस्कार दोस्तों, NK furniture में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बनाएंगे hand कटर मशीन से जिक्सा मशीन। चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम चार पीस काटेंगे और इस पीस की हमारी चौड़ाई है बारह इंची चौड़ा है और तीन फीट लंबा है। तो ऐसे हम दो पीस काट लेते हैं, जैसे कि ये कट चुका है और दूसरा भी अभी कटने वाला है, इसको भी काट लेते हैं। और इसमें से हम बारह इंची का दो दो पीस और निकाल लेंगे। तो दो पीस हमारे बारह इंची बाई बारह इंची के हो गए और दो पीस हमारे बारह इंची बाई चौबीस इंची के हो गए। और अब हम इनको फेविकोल लगाकर ठोक लेते हैं, सी टाइप में ठोक लेंगे, खीली में ठोक लेंगे। आप स्क्रू भी लगा सकते हैं, ज़्यादा मजबूत रहेगा। और ऊपर का पीस भी हम कीलियों में फेविकोल लगाकर ठोकने वाले हैं। लगभग हमारा ये पीस ऊपर का ठुक चुका है और साइड में हमने एक इंची बाई डेढ़ इंची की एक पट्टी ठोकी है और इसका सेंटर का निशान कर लेंगे और अपनी मशीन को इसके ऊपर रख के इसका भी निशान कर लेते हैं। और इस गाले को हम हटा देंगे टी टाइप में। साइड से छोड़ने वाले हैं हम डेढ़ डेढ़ इंची, ताकि जो अपनी बॉर्डर है वो मजबूत रहे। और इसको भी गाला निकाल लेते हैं। पहले हम कट निकाल लेंगे, साइड से भी काटने वाले हैं डेढ़ इंची छोड़कर, इधर से भी काटेंगे। लगभग हमारा गाला निकल चुका है और आरी की मदद से हम इसके कॉर्नर पे जो माल बच रखा है इसको काट लेंगे, ताकि जो हमारे ये पीस हैं अलग हो जाएं। इस तरीके से हम काट लेंगे। ये कट चुका है जैसे। और इसके अंदर हम कटर मशीन को फंसा के देखेंगे, हमारे चारों तरफ से थोड़ी थोड़ी ल्यूज रहनी चाहिए। और अब हमने एक सिक्स एम एम प्लाई लगा रखी है जिसके ऊपर माइका लगा रखी है, इसके नाप से हमने काट लिए और इसके कटर मशीन इसके ऊपर सही नाप रख के हमने इसको साइड में से छोड़ा है पौने दो इंची। तो इसके हॉल में हमने निशान करके और इसके जो थल के पिल, थल के स्क्रू हैं इनको वापस से इस प्लेट, प्लेट में होल करके टाइट कर लेंगे। वन एट के बिट से हमने होल कर लिया है और यहाँ पे हम इसका गुरचस कर देंगे तीन सूत वाले बिट से, ताकि जो अपने स्क्रू हैं इस प्लेट से ऊपर ना रहें। ये हो गया है। अब एक बार हम इस प्लेट के ऊपर स्क्रू टाइट कर लेते हैं।
ये टाइट हो चुका है हमारा और इसके ऊपर हम एक बार डाल के देखते हैं। ये ल्यूज है हमारा और इसको उल्टा करके जो हमारा हमने काचा निकाला है उसका निशान कर लेंगे ताकि जो अपन इसके ऊपर स्क्रू लगाएंगे तो ये आराम से अपना खाली जगह में ना जाए। तो ये निशान करके और इस प्लेट के ऊपर हम वन एट के विड्थ से इसमें हॉल कर लेते हैं ताकि ये अपनी मजबूती से जो प्लेट बेंड होती है ये बेंड नहीं होगी। और इस इस ब्लेड को इसके अंदर, कटर ब्लेड को इसके अंदर निकाल देंगे। और हमने खोल लिया एक बार के लिए और इसमें तीन सूत के बिट से इसमें भी गुर्जस करने वाले हैं जहाँ जहाँ अपने स्क्रू लग रखे हैं। तो हम इसको गुर्जस कर लेते हैं। और आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में? कमेंट बहुत कम आते हैं हमारे वीडियो पे, कमेंट किया करो ताकि हमको भी पता लगे कि कौन-कौन देख रहा है हमारे वीडियो। तो जैसे कि हमारे गुर्जस हो चुके हैं, अब वापस से हम इसके प्लेट पे स्क्रू से इसको टाइट कर लेंगे। ये टाइट हो चुका है और एक बार के लिए हम इसके ऊपर, इसके अंदर एक बार इस मशीन को वापस से सेट कर लेते हैं और ऊपर से एक इंची वाले हम पेच लगाने वाले हैं। तो पेच भर देते हैं सारे ताकि जो अपनी सिक्स एम एम की पिलाई है वो उसका बेंड एकदम निकल जाए। इसलिए हमने बहुत सारे स्क्रू स्क्रू लगाए हैं इसमें। तो ये लगभग सारे स्क्रू भरने वाले हैं। ये स्क्रू भर चुके हैं, मजबूत भी है। और अब इसके हम ऊपर वाली गुनिया बना रहे तो हमारे पास ये थल है थी, इसके अंदर एक खांचा निकला हुआ था और हमने एक सवा इंची वही एक इंची की लकड़ी ले रखी है इसी नाप से। तो हम इसके पीछे से भी वन एट के बिट से हॉल करके और गुर्जस करने के बाद इसके भी पेच लगा देते हैं। तो इसके फेविकॉल लगा कर और इसके पेच लगा देंगे। तीन पेच लगाए हमने इसमें।
जैसे कि हमारी ऊपर की गुनिया बन चुकी है और यहाँ पे इसके सेंटर में जहाँ पे अपना लास्ट आ रहा है उसके कटर ब्लेड के टच करके और हम इसके अंदर निशान कर लेते हैं। और इसमें हम डेढ़ सूत वाले बिट से होल करने वाले हैं और दो सूत वाला बिट नट बोल्ट हम इसके ऊपर पकड़ाने वाले हैं। इसके अंदर इसमें चूड़ी बन जाएँगे। तो जैसे हमने दोनों होल कर लिए हैं और हमारे पास ये दो सूत का बिट है तो इसके अंदर चूड़ी बना लेते हैं। और चूड़ी बन चुकी है, वापस इसको खोल कर निकाल लेते हैं। ऐसे ही हमने दोनों तरफ़ निकाल लिया और इसके ऊपर से हम बोल्ट को टाइट कर लेते हैं। एक बार के लिए लूज रखेंगे, जब हमको जहाँ पे अपना सेट करना होता है तो ये काम आ जाए। तो इसके बारे में भी कमेंट करके बताइए ये जुगाड़ हमारा कैसा रहा।
जैसे कि लगभग हमारी मशीन बनकर तैयार हो चुकी है और अब हम क्या करते हैं, एक इंची की हमें पट्टियाँ काटनी है तो हम यहाँ से नाप लेंगे। जैसे कि एक इंची पे है तो इसको हल्का सा टाइट कर लेंगे और इतना ही नाप रख के यहाँ पे पकड़ लेंगे और आगे वाला भी बोल्ट टाइट कर लेंगे ताकि ये खिसके ना। आगे का और पीछे का दोनों का नाप बराबर रहना चाहिए, जैसे कि हमारा बराबर है। और अब हम इसको चालू करके देखते हैं। तो चालू करने से पहले हम मशीन को प्रणाम करेंगे और यहाँ से इसको लॉक कर देंगे। देखिए बन चुकी है। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।